Hello everyone, welcome to my channel, 1DK Economic Solutions इस channel में हम Class 12 के बारे में discussion करेंगे Class 12 की economics के बारे में discussion करेंगे यहाँ पे हम सब लोग जानते हैं कि Class 12 में दो बुक्स हैं एक आपकी Indian Economic Development and second is Metro Economic Development यह दोनों ही बुक्स आपको बोर्ट्स में 40 मांक्स और 40 मांक्स कवर करती है और आपका 20 मांक्स का प्राक्टिकल दन्दा है यह सब हम लोग जानते हैं, Class 12 में 40 Indian Economic Development, 40 Macroeconomics और 20 मांक्स को प्राक्टिकल्स अब सबसे महले जो गुर। कि स्टार्ट कर रहे हैं को बुक्स स्टार्ट कर रहे हैं। तो उसको समझने की कोशिश करेंगे आई ये स्टार्ट बिटें सबसे वहले introduction मतलब chapter 1 के index के साथ किसी भी chapter को समझ नहीं है सबसे वहले उसका index का समझना बहुत जरूरी है तो index में क्या बता है जोने ndex-index में आपको क्wenोक्य मे मिन्स ऐसकैना पहीं जेकिन सब्सक्राइब का इन गुर?. सब्सक्राहिए आपको बताएं गाएं कि मेल अफ्नाव मünde मिन मीडे पार मिन के बदरिक्शन इसके बादल इसके बादम गचात्र पूरा कैण में vaissom पूरनाजे संदें जृट करते हैं मतलब श् stretch बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं है तो यह स्टार्ट करते हैं chapter नोमर one Macroeconomics, introduction जैसले हमने एंडेश पर पढ़ा था कि सबसे पहले हम economics के पारे में discussion करेंगे कि economics जो विए वह आया नहीं थे तो चलिए आजिए पढ़ते है The term economics is originated from Greek word सबसे में आपको याद रखना है जो term economics है वो एक Greek word है Greek word कहा से आ रहा है? Oikonorms से economics है अब हमने Oikonorms को भी डिवाइट कर दिया तू पार्ट में Oikonorms अब हमने तू पार्ट में क्यों डिवाइट कर रहा है? क्योंकि कभी-कभी ये चीज हमसे MCQs में पूछ लेता है जाथा कि हम सब जानते है कि 12 पे वोट में आपको MCQ भी देखने को मिलते हैं तो सबसे पहले Oikonorms Oikonorms मतलब होता है house और norms मतलब होता है management house और management अब यहां पे house कभी मतलब है? management तो समथ में आदा है कि चीजों को manage करना यहां पे जब house है वो है हमारा जिस भी country में हम रहते हैं उसकी बात करते हैं suppose हम इंडिया में रहते हैं तो हम इंडिया को क्या करेंगे? manage करेंगे economics में हम बढ़ेंगे कि इंडिया को कैसे-कैसे हम manage कर देंगे कैसे-कैसे economic activities जो हमारे country में होनी है like transportation, communication, banking, insurance, agriculture इन सब को हम कैसे manage करेंगे वो सब हम discuss करेंगे है आगे economics में उसके बाद एक बहुत ही simple si language में हमने एक definition बनाने की कोशिच करी है economics की किसकी definition बनाने की कोशिच करी है? economics की definition बनाने की कोशिच करी है तो आइए इस पढ़ते हैं देखिए क्या लिखता इस में when we study about different kind of economic activities at individual levels means micro and whole means aggregate means macro level known as economics तो इस जो यह definition है इसके बारे में थोड़ा सरा discussion हम कर रहते हैं कि यह क्या बनाने when we study about different kind of economic activities at economic activities क्या होती है हमारे दिभाग में यह बात आएग economic activities अभी हमने open पे discuss किया थे economic activities के बारे में जैसे economic activities आपकी agriculture, banking, transportation, communication, insurance यह सब हमारे economic activities होती है अब उन economic activities को अगर हम individual level पे बात करेंगे मतब एक example लेके बात करते हैं एक individual firm एक individual household यह एक individual agriculture society तो जिसमी हम individual मतब single one एक चीज़ के बारे में बात करेंगे एक नॉमिक्स में तो हम उसको बोलते हैं माइब एक नॉमिक्स एड जब हम whole level मतब whole के साथ आप लोगो एक word और याद करना है वो word कौन सा अपना aggregate बहुत important एक नॉमिक्स में aggregate का मतब क्या होता है total aggregate का मतब होता है total aggregate बढ़ा आपको याद रखना है तो यहां लिखा हुआ है whole और aggregate मतब total level whole level जितनी भी हमारे भारत में economic activities हो रही है उपर को हमने individual level की बात करेंगे अब हम यहां बात करेंगे aggregate level whole level तो उसको हम बोलते हैं macro economics चलो एक्जाम्पल ले रहते हैं whole level का मतलब aggregate demand aggregate supply aggregate agriculture sector हमारे और aggregate firm इन सब चीजों के बात करेंगे तो हम बात करेंगे macro economics के और इन दोनों को मिला के हमारी एक definition कौन से बंजाती है economics के बहुत simple definition बंजाती जो आपको याद करने में भी असानी रहेंगी तो हमने economics word कहां से आया वह हमने देखा और यह हमने इन आपकी बेफिमेशन समदने की कोशिश रहे है